हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कॉम्पिटिटिव एरर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला हम लोग का जो टॉपिक है वो है आर्टिकल्स। आर्टिकल्स में किस किस टाइप का कॉम्पिटिटिव एरर आ सकता है वो हम लोग देखेंगे। और ये एरर्स का क्वेश्चन जो है सभी तरह के एग्जाम, competitiveexams के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो सबसे पहले आर्टिकल्स से हम स्टार्ट करते हैं। इसमें ए, एन एंड द, इन तीनों को हम लोग आर्टिकल बोलते हैं, ये सब कोई को पता है, ठीक है। ये इसमें से एक तो, तो इनडिफिनाइट Noun के लिए यूज़ होता है, इनडिफिनाइट नाउन्स के लिए यूज़ होता है, और दूसरा किसके लिए यूज़ होता है, डेफिनाइट के लिए। किसी भी Noun को हम लोग डेफिनाइट बनाने के लिए या इनडेफिनाइट बनाने के लिए हम लोग आर्टिकल्स को यूज़ करते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल है, इस एग्जाम्पल में लिखा हुआ a beggar, a beggar has stolen your shirt, ये है S H I R T shirt, ये रहा। इसमें क्या दिखा रहा है, ए बेगर जो है वो एक Noun है, ओके। यहाँ बेगर के आगे में एक ठो ए लग गया है, तो इससे क्या पता चल रहा है कि ए या फिर एन कब लगाते हैं हम लोग, इनडिफिनाइट आर्टिकल्स के समय में। इनडेफिनाइट आर्टिकल्स का जब भी हम लोग को यूज़ करना होगा या फिर Noun को हम लोग को इनडेफिनाइट बनाना होगा, उसे हम लोग ए या एन का यूज़ करेंगे। जैसे कि a beggar, a beggar has stolen your shirt, एक कोई भिक्षुक है जिसने तुम्हारा शर्ट को चुरा लिया है, तो यहाँ पे कोई पर्टिकुलर इंसान नहीं है बेगर, कोई भी हो सकता है, तो इसका मतलब इनडेफिनाइट है, इसलिए यहाँ पे हम लोग ए का यूज़ किए हैं, ठीक है। और एक एग्जाम्पल है, एग्जाम एक, जो कि एग्जाम्पल नंबर टू है हम लोग का, this is the house in which I live, ये एक दूसरा एग्जाम्पल है। यहाँ पर जो द हाउस है, इस हाउस के आगे हम लोग द लगा दिए, क्यों? क्योंकि इस Sentence को अगर ठीक से पढ़े हम लोग, this is the house in which I live, ये वही घर है जहाँ पे हम लोग रहते हैं, तो ये एक पार्टिकुलरिटी बता रहा है, एक डेफिनाइट जगह बता रहा है। हाउस क्या हो गया, Noun है, और ये कौन सा Noun है, डेफिनाइट हो गया, ओके। तो इसलिए इसके आगे हम लोग द का यूज़ किए। तो ए और एन का यूज़ हम लोग इनडिफिनाइट आर्टिकल के हिसाब से करते हैं, और द का यूज़ हम लोग डेफिनाइट आर्टिकल के हिसाब से यूज़ करते हैं, डेफिनाइट। यहाँ पे कुछ पता नहीं था कि कौन सा भिक्षुक हुआ जो हम चोरी कर लिया, कोई भी भिक्षुक हो सकता है, लेकिन यहाँ पे कंफर्म है कि यही वो मेरा हाउस है जहाँ पे हम लोग रहते हैं, तो ये यहाँ पे एक पार्टिकुलर हाउस है, इसलिए यहाँ पे द लग गया, द का यूज़ हो गया है। जब भी सिंगुलर Countable सिंगुलर हो और Countable हो, ऐसा Noun के पहले हमेशा ए या एन का यूज़ होता है, हमेशा हम लोग ए या एन का यूज़ करेंगे। जैसे कि एक एग्जाम्पल है, example number one, Mohan is a singer. Okay, singer जो है वो क्या है, सिंगुलर Noun है, सिंगुलर Countable Noun है। ये जो सिंगर है वो सिंगुलर Countable Noun है, तो इसलिए इसके आगे हम लोग ए का यूज़ किए हैं। तो यहाँ पे सिंगुलर Countable Noun होने से ए या फिर एन का यूज़ करेंगे एज यूजुअल जैसे होता है। अब एग्जाम्पल नंबर टू और एक है, this is an apple, ये हो गया एग्जाम्पल नंबर टू। यहाँ पे क्या बता रहा है कि एप्पल जो है वो सिंगुलर Countable Noun है, सिंगुलर है, एप्पल एप्पल्स नहीं लिखा हुआ है, प्लस Countable इसको काउंट कर सकते हैं हम लोग, Noun है तो इसलिए इसके आगे हम लोग एन लगाए हैं। अब ए कब लगता है और एन कब लगता है ये हम नेक्स्ट पेज में बता रहे हैं। नॉर्मली जो ववेल्स होते हैं, जो कोई भी आ, क्या बोलते हैं, जो कोई भी वर्ड है वो उसका पहला लेटर देखकर हम लोग को पता चलता है कि ववेल है या नहीं। ए ई आई ओ यू, इन सब के आगे हम लोग को क्या यूज़ करते हैं, हमेशा एन का यूज़ करते हैं। और जो कॉन्सोनेंट रहता है इन जैसे कि जितना ए यू आई इसको छोड़कर जितना भी है, बी सी डी, ये सब जितना भी आता है, इन सबको पांचों को छोड़कर उस सब के बाद में हम लोग पहले में ए का यूज़ करते हैं, ठीक है। और द का यूज़ कब करेंगे, इन दोनों वोवेल हो या कॉन्सोनेंट हो, द का यूज़ कर सकते हैं अगर वो चीज़ या वस्तु पार्टिकुलर या कोई स्पेसिफिक है तब। competitiveexams में बहुत सारा ऐसा देखा जाता है कि ऐसा आ जाता है। जैसे कि एक पहला है रवि प्रिफर्स सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, ये एक Sentence है जो कि एरर का ही है, to job in any office, और यहाँ पे लास्ट में क्या हो जाएगा, नो एरर, नो एरर, ठीक है। तो एज यूजुअल ये वाला कौन सा है, ये है हम लोग का A B C D and E. तो इसमें फाइंड आउट करना है कि इन सब में से किसमें जो हम लोग को एरर मिल रहा है या किसमें एक तो फाइंड आउट करना कौन सा रॉन्ग है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही है, क्योंकि सी वाला रॉन्ग है, क्योंकि टू ए जॉब लगेगा, क्योंकि जो जॉब है जो वर्ड वो एक सिंगुलर Countable Noun है, तो इसके आगे हम लोग ए का यूज़ करेंगे, तो इसलिए हम लोग का सी जो है ये पार्ट ये गलत है। ये आ, क्या बोलते हैं, भोपाल पीओ एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन जो है ये हम लोग का आया हुआ था। अब आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा सा दो नंबर वाला केस में। इसमें क्या बोल रहा है, इट बीइंग रेनी डे, ये भी एक एग्जाम पे आया है। मोस्ट ऑफ द पीपल, ये हो गया। Out on the street were carrying umbrellas, या फिर नो एरर। इसमें हम लोग को कौन सा जो पार्ट है इस Sentence का वो एरर है ये पता लगाना है। बी, सी, डी और ई। तो समझ में ही आ जाएगा इसमें से कि जो पार्ट ए है वो हम लोग का गलत है, जो पार्ट ए है। कैसे? क्योंकि रेनी डे, यहाँ पर डे जो है वो एक सिंगुलर Countable Noun है, इसके आगे हम लोग का एक ठो ए लगना चाहिए। लेकिन सिंस जो रेनी है वो जो है डे के पहले आ गया, राइट, रेनी डे के पहले। रेनी क्या है? रेनी एक एडजेक्टिव है, ओके। डे के पहले एक रेनी आ गया तो इसके हम लोग जो ए को है उसको हम लोग यहाँ पे बढ़ा देंगे, ए रेनी डे, यहाँ पे ए रेनी डे होना चाहिए, यहाँ पे ए जो है मिसिंग है। तो इस टाइप का आता है एग्जाम में। तो जो पहला वाला एग्जाम्पल हम दिए हैं वो भोपाल पीओ एग्जाम में आ गया है और दूसरा वाला पटना क्लरिकल एग्जाम में आ गया है। तो ये एरर वाला स्पॉटिंग वाला बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्या किसमें जाते हैं, एग्जाम्पल नंबर थ्री में चलते हैं। क्या लिखा हुआ है, summons was served on Ram या फिर नो एरर, ये हम लोग का, और इसमें से हम लोग को फाइंड आउट डिटेक्ट करना है कि कौन सा एरर है और कौन सा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो समन्स है ना उसका मीनिंग होता है कि एक तरह का ऑफिसर जो कोर्ट में लॉ के समय में आता है, ये समन्स में हो गया। तो इसमें कौन सा एरर है, पता चल रहा है कि पार्ट ए जो है रॉन्ग है। Summons was served on Ram या नो एरर, इन सब में से जो पार्ट ए है हम लोग का वो वाला जो है रॉन्ग था, रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि जो समन्स है वो क्या है, सिंगुलर Countable Noun है। यहाँ पे ये एक Sentence है जो कि सीडीएस एग्जाम में आ गया है 1999 में, तो इसका जो पार्ट ए जो है ये वाला गलत है। कैसे? क्योंकि समन एक सिंगुलर Countable Noun है तो इसके आगे ए लगना चाहिए, तो ए समन्स यहाँ पे यूज होना चाहिए, ठीक है। और समन्स का प्लू, ये तो सिंगुलर रहा, बता दिए हम। समन्स का प्लूरल फॉर्म क्या होता है, समन्सेस, ये है प्लूरल फॉर्म समन्स का। अब हम लोग थोड़ा आगे बढ़ जाए, एग्जाम्पल नंबर फोर में जाते हैं। Laser beams can carry long distance signals in way somewhat similar to the radio waves, no error. तो इन सब में से पूछ रहा है कि कौन सा पार्ट है जो रॉन्ग है, तो हम लोग का जो पार्ट बी है वो जो है रॉन्ग है एकदम, ठीक है। यहाँ पे हम लोग को कुछ डिटेक्ट करना है, क्या डिटेक्ट करना है कि जो सिग्नल्स है, नहीं सॉरी, जो इन वे है यहाँ पे इन दोनों के बीच में एक ठो ए लगना चाहिए, क्योंकि जो वे है वो क्या है, सिंगुलर Countable Noun है, तो उसके आगे एक ठो ए लगना चाहिए, इन अ वे, ये जो है करेक्ट यूज है यहाँ पर। तो हम लोग देख लिए तरह तरह के एग्जाम में तरह तरह का जो है इतना इजीली आर्टिकल्स देता है और यहीं पे जाता है हम लोग का मिस्टेक हो जाता है। अब चलते हैं हम लोग टू में, रूल नंबर टू जो आ रहा है अब, ठीक है। इसमें क्या सीखेंगे हम लोग, सम इडियोमेटिक यूजेस ऑफ ए और N. Some idiomatic uses of a और एन। इडियोमेटिक मतलब होता है कुछ फ्रेजेस, ठीक है, उन सब में हम लोग ए या फिर एन का यूज़ करेंगे। कब कब क्या करेंगे अभी हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है कि जब भी नंबर का पता चले किसी इडियम से तथा मात्रा, ठीक है, कुछ खास एक्सप्रेशन का, मात्रा बताने वाली कुछ खास एक्सप्रेशंस का पता चले तो उस समय हम लोग समझ जाते हैं कि यहाँ पे ए लगे या एन लगे। जैसे कि हम कुछ बता देते हैं, ए लॉट ऑफ, यहाँ पे देखिए ए लॉट ऑफ मतलब यहाँ पे नंबर बता रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा, यहाँ पे ए लग गया। Okay, a great deal of, यहाँ पे भी ए लग गया, ए ग्रेट डील ऑफ, इसमें भी थोड़ा सा नंबर या मात्रा को ही एक्सप्रेस कर रहा है। ए ग्रेट मेनी, ये कुछ फ्रेजेज है जो हम लोग हमेशा माइंड में रखना चाहिए, जो हेल्पफुल होता है एग्जाम के समय में फटाफट कर लेने के लिए। ए गुड मेनी ऑफ, यहाँ पे भी ए लग गया। अब आगे बढ़ जाते हैं, ए गुड डील ऑफ, ठीक है, यहाँ पे भी हम लोग का ए लग गया सब में। ओके, आगे बढ़ जाते हैं, ए लार्ज क्वांटिटी ऑफ, यहाँ पे भी हम लोग का ए का यूज हो गया है। Some more phrases are there. A large number of, इसके पहले भी लार्ज नंबर ऑफ जो रहता है इसके पहले भी हम लोग ए का यूज़ करेंगे। फिर आ जाता है ए लार्ज अमाउंट ऑफ, यहाँ पे भी हम लोग क्या यूज़ करेंगे, ए का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है ए ग्रेट नंबर ऑफ, यहाँ पे भी हम लोग ए का यूज़ करेंगे। ए लार्ज नंबर ऑफ, ये तो हो गया है, क्वांटिटी सब हो गया। तो यही सब कुछ फ्रेजेस है जहाँ पे हम लोग अधिकतर जो है ए का यूज़ करते हैं और ये हम लोग को दिमाग में हमेशा रखना है। और ये क्या एक्सप्रेस करता है, संख्या या मात्रा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को इस आर्टिकल का कंटेंट अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.